हेलो एब्रिवन, बहुत बड़ा डेवलेप्मेंट हुआ है मियानमार में मियानमार की सेना ने अपना कंड्रोल कर लिया है देश पे और वहां के सबसे बड़े लीडर आंग सांग सू की और उनके साथ कई सारे नेता को एरेश्ट कर लिया गया है पूरे दुनिया का इस पे क्या रियक्शन आ रहा है इस पे बात करूँगा और उसके साथ यह भी जानेंगे क्यों मियानमार में ऐसे हुआ और उसके साथ इंडिया पे इसका क्या एमपेक्ट होगा चाहे वो अमेरिका हो, रश्या हो, नेपाल हो, लेटिन अमेरिकन कंट्री हो, आसियान कंट्री हो या फिर भारत भी और ये कहीं से भी अच्छा नहीं है दुनिया के सांती के लिए कई सारे नेता को एरेश्ट के बाद वहां के मिलिटरी टीवी ने कंफर्म किया कि देश में एक साल के लिए इमर्जनसी गोसित कर दिया है देखो वहां के सेना और सिविलियन गवर्मेंट के बीच तनाव सुरू से था उसका बज़ा यह है कि 2011 तक मियानमार में मिलिटरी रूल ही था उसके बाद ही वहां डेमोक्रिटिक रिफॉर्म चालू हुआ पहले मियानमार को बर्मा के नाम से जाना जाता था सुमबार के सुबर सेना ने कहा कि वह कमांडर इनचीफ मींग आंग को देश की सत्ता सोप राए और सेना जितने मैनमेन सहरें वहां के सरकों पर खड़ी है आके हाल में ही नमंबर में वहां चुना हुआ था जिसमें वहां की पार्टी NLD National League for Democracy ने 83% सीटों पर जीत हासिल किया था यह 2011 में सैन सासन की समापती के बाद दूसरा चुनाओ था इस चुनाओ को लेके पूरे मियानमार में चर्चा थी कि लोग कितना खुसें नए डेमोकरेटिक प्रोसेस पर इस पर जनता ने मोहर लगा दिया फिर से इतना सीट जीत बाके कि मियानमार के लोग डेमोकरेटिक चाहते हैं ना की मिल्टरी रूल आप खुद सोचो जो सेना सालों से वहां पे सत्ता चला रही थी मजे लूट रही थी सत्ता के आड़ में इस बज़ा से उन लोगों के हाथों से पावर जाते देख क्या उनको सुकुन मिलेगा हुआ यही सेना ने कहा कि चुनाओ में धांदरी हुआ है और इसको लेके वह सुप्रीम कोट में सिकायत दर्ज कराया लेकिन चुनाओ आयोग ने सेना के आरोपों को खारीज किया जब सेना के पास कोई रास्ता ना दिखा तो वो धमकी देने लगा कि चुनाओ में जो धोखागड़ी हुआ है उसको लेके हम कारवाई करेंगे तब से यह आसंका बढ़ गया था कि मियानमार में तकता पलट हो सकता है अब्येसली अगर डेमोकरसी को इस तरह से कुजला जाएगा तो दुनिया के बड़े डेमोकरेटिक देश इस पे बोलेंगे अमेरिका ने इस घटना पे विरोध जारी किया और कहा वह कोई ऐसे कदम का विरोध करता है जो मियानमार की डेमोकरसी को कमजोर करने की कोशिस करेगा अमेरिकी बिदेश मंतरी एंटोनी ब्लिंकन ने सभी अरकारी अधिकारियों और सिविल सोसाइटी लीडर्स को तुरंत रिहा करने को कहा और कहा अमेरिका लोकतंतर, स्वतंतरता, सांती और विकास के लिए मियानमार के लोगों के साथ खड़ा है वहीं ऑस्टेलिया के फॉरण मिनिस्टर ने सभी नेताओं को रिलीज करने को कहा और कहा चर्चा के चरिये डिस्पिट्स को सुलजाए ना कि मिलिटरी रूल लगागे वहीं Human Rights Watch के जोन सिफ्टॉन ने कहा कि रियालिटी यही है कि भले ही कुछ सालों से मियानमार में डेमोकरिक गवर्मेंट थी लेकिन सेना ने कभी उसे अपने से उपर नहीं उठने दिया उन्होंने कहा वो बहुत ही ज़्यादा दुखी हैं क्योंकि एक ऐसा देश जहां लाखों लोग भूखे सोने को मजबूर है आज हुआ देश हतियाराओं की बेडी में जकडा हुआ तडप राए ग्राउंड पे सिच्वेशन के बारे में अगर आपको बताऊं तो वहां मेजर सीटी में इंटरनेट और कुछ जगा फोन सर्विस बंद किर दिया गया है इसको लेके वहां के स्टेट ब्रोडकास्टर MRTV ने कहा कि कुछ टेकनिकल इस्यू की बज़ा से ऐसा हुआ है वहीं सहरों से दूर लोग नॉर्मली तरीके से सुवा का सुरवात किये लोग इस पे बात तो कर रहे हैं लेकिन पैनिक नहीं है इतना भी अब मियानमार के सबसे बड़े लीडर आंग सांग शू की के बारे में जान लेते हैं जिन्होंने सालों के श्ट्रगल से वहां डेमोकरिसी लाया वह मियानमार के इंडिमपेंडेंडेंस के हीरो जेनरल आंग की बेटी है 1948 में ब्रिटीस सासन से स्वतंतरता प्राप्त करने से ठीक पहले जब वो दो साल की थी तो उनके पिता का हत्या कर दिया गया था 1991 में उन्हें नोबेल पीस प्राइस दिया गया था उस समय भी वो हाउश्ट एरेश्ट में थी उन्हें 15 साल तक डिटेन करके रखा गया था 1989 से 2010 तक नवंबर 2015 में उनकी पार्टी NLD ने लेंड्सलाइड विक्टरी हासिल किया जो कि 25 साल बाद म्यानमार में पहला ओपनली कंटरस्टेट एलेक्सन था वो जीतने के बाद भी प्रसिड़न नहीं बन पाई उन पे यह बड़ा आरोब भी लगता है कि वो रोहिंग्या मुस्लीम को लेके सेना द्वारा किया गया अत्याचार पे कुछ नहीं बोली जिसके बज़ा से लाखो रोहिंग्या को म्यानमार छोड़कर भागना पड़ा देखो भारत यहीं चाहेगा कि मैं आरोबार में डेमोकरसी बने रहे क्योंकि भारत सबसे बड़ा डेमोकरसी है दुनिया का और यही भारत के हित में भी है आने वाले समय में क्या होगा उस पे पता चलेगा मिलते हैं अगले वीडियो में थेंक्यू